नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम लेकर आए हैं B. pharm 6th semester का एक और सब्जेक्ट जिसका नाम है biopharmaceutics एंड pharmacokinetics. दोस्तों इस वीडियो में अपन देखेंगे फर्स्ट यूनिट का फर्स्ट टॉपिक है। फर्स्ट टॉपिक में अपन को दे रखा है drug absorption. तो drug absorption के बारे में स्टडी करेंगे। इसमें मतलब pharmacokinetic स्टडी करना है अपन को यूनिट फर्स्ट में और सेकंड में। तो pharmacokinetics का मीन क्या होता है, ADME की स्टडी करना है। ADME क्या होता है, absorption, distribution, metabolism of drug. तो फर्स्ट है हमारा drug absorption. तो इसके बारे में डिटेल स्टडी करेंगे आज वीडियो में। तो शुरू करते हैं वीडियो को। इंट्रोडक्शन देखते हैं पहले, biopharmaceutics क्या होता है, बायोअवेलेबिलिटी क्या होता है, इसके बाद आगे देखेंगे। Biopharmaceutics is defined as the study of factor influencing the rate and amount of drug that reaches the systemic circulation and the use of the information to optimize the therapeutic efficacy of the product. क्या मतलब हो गया इसका, ध्यान से देखना इसको। फैक्टर इन्फ्लुएंसिंग द रेट मतलब इसमें स्टडी की जाती है ऐसे फैक्टर्स की जो हमारी ड्रग को मतलब ब्लड में पहुंचने में डिस्टरबेंस पैदा करते हैं, तो उनकी स्टडी की जाती है इसमें। मतलब बायोअवेलेबिलिटी का मतलब हो गया the concentration of the drug reach in the blood, मतलब कितनी कंसंट्रेशन ब्लड में जा रही है, उसको जो भी फैक्टर अफेक्ट कर रहे हैं उनके बारे में स्टडी करेंगे। इसको बोलते हैं अपन biopharmaceutics. बायोअवेलेबिलिटी की डेफिनेशन क्या है, Bioavailability is defined as the rate and extent amount of drug absorption, मतलब कितना अमाउंट है जो ड्रग का एब्जॉर्ब होके ब्लड में जा रहा है उसे बायोअवेलेबिलिटी कहते हैं। Any alteration in the drugs bioavailability is reflected in the pharmacological effect. The process of movement of drug from its site of administration to systemic circulation is called as absorption. ये सिंपल डेफिनेशन हो गई है absorption की, मतलब ड्रग का मूवमेंट, मतलब जहाँ से ड्रग इस इट्स साइट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, मतलब जहाँ से ड्रग को लेते हैं वहाँ से लेके सर्कुलेशन में कैसे जाती है उसको drug absorption कहते हैं। The movement of drug between one compartment and the other is referred as drug distribution. मतलब जनरली ब्लड एंड मतलब ब्लड से टिश्यू में जो ड्रग का ट्रांसफर होता है उसे ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन बोलते हैं।
एलिमिनेशन, एलिमिनेशन क्या होता है? लास्ट स्टेप होती है हमारी pharmacokinetics की। इसमें क्या होता है? Elimination is defined as the process that tend to remove the drug from the body and terminate it action. मतलब जो हमारा ड्रग बच जाता है उसका जो भी उसके पार्टिकल्स होते हैं उनको एलिमिनेट करने के लिए बॉडी एलिमिनेशन करती है। तो इसकी टू प्रोसेस हैं, बायो ट्रांसफॉर्मेशन मतलब पहले मेटाबोलाइज होती है ड्रग, उसके बाद एक्सक्रीशन होता है, which usually inactivated the drug, inactivate करता है drug and excretion which is responsible for the exit of drug metabolite from body. Pharmacokinetics क्या होता है? Pharmacokinetics is defined as the study of time course of the drug ADME and their relationship with its therapeutic and toxic effect of drug. ADME क्या हो गया? पहले बताया था मैंने शुरू में वीडियो के, absorption, distribution, metabolism and excretion, इसकी स्टडी की जाती है pharmacokinetics में। The use of pharmacokinetics principle in optimizing the drug dosage to suit individual patient need and achieving maximum therapeutic utility is called as clinical pharmacokinetics. अब देखते हैं ADME प्रोसेस। फर्स्ट हमारा absorption, second distribution, metabolism and excretion. थोड़ा शॉर्ट में इनके बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं, फिर आगे देखेंगे डिटेल में absorption के बारे में। Absorption क्या होता है? Process by which drug enter in body and distribution क्या है? Dispersion of drug throughout the fluid and tissue of the body. Metabolism क्या है? Irreversible transformation of parent drug compound into together metabolite. इसके बाद excretion, elimination of drug metabolite from the body. ये थोड़ा शॉर्ट हो गया। इसके बाद अपन देखेंगे, ये एक डायग्राम है, फ्लो चार्ट है समझने के लिए कि ड्रग हमारी कैसे तो इंटेक की जाती है, एडमिनिस्टर कैसी होती है, फिर कैसे absorption होता है, डिस्ट्रीब्यूशन होता है। जैसे फर्स्ट ड्रग अपन ने ओरल रूट के द्वारा ड्रग को लिया, समझ लो ओरल रूट के द्वारा ड्रग को लिया। इसके बाद क्या होगा? Disintegration of dosage form drug and drug dissolution, मतलब ब्रेकडाउन होगी ड्रग स्टोमक में जाके, फिर उसका डिजोल्यूशन होगा। उसके बाद क्या होगा? एब्जॉर्ब होगी ड्रग। एब्जॉर्ब होने के बाद डिस्ट्रीब्यूशन होगा उसका, मतलब टारगेट साइट्स पे, फिर मेटाबॉलिज्म होगा, फिर एक्सक्रीशन, मेटाबॉलिज्म एक्सक्रीशन। इसके बाद एक्यूमुलेशन, एक्टिव साइट, मतलब जहाँ पर ड्रग को वर्क करना है एक्टिव साइट हो गई।
इसके बाद pharmacodynamics आता है हमारा। इसमें क्या होता है, जो ड्रग इफेक्ट प्रोड्यूस करती है उस, वो उसकी स्टडी करते हैं। तो pharmacological effect, therapeutic effect, toxic effect. दो इफेक्ट आते हैं हमारी ड्रग के, या तो थेराप्यूटिक होगा या टॉक्सिक होगा, मतलब या तो फेवरेबल होगा बॉडी की या फिर अनफेवरेबल होगा। Absorption of drug, अब देखते हैं हमारा main point, absorption of drug. The process of movement of drug from its site of administration to systemic circulation is called as absorption. ये एक ग्राफ दे रखा है, इसमें थोड़ा बहुत समझने की कोशिश करना आप। नीचे टाइम वर्सेस प्लाज्मा कंसंट्रेशन, मतलब कितने टाइम में कितनी ड्रग हमारे ब्लड में जा रही है। तो ये, ये ग्राफ है, इसमें क्या है कि क्या है, therapeutic success of rapidly and completely absorb, मतलब जो ड्रग कम्प्लीटली एब्जॉर्ब होगी उसकी प्लाज्मा कंसंट्रेशन ज़्यादा होगी, मतलब ब्लड में ज़्यादा जाएगी। और therapeutic failure of slowly absorb, मतलब जो स्लोली एब्जॉर्ब होगी उसका प्लाज्मा कंसंट्रेशन भी कम होगी और टाइम भी जल्दी वो एक्सक्रीट हो जाएगी। तो ये ऊपर दे रखा है थेराप्यूटिक लेवल और मिनिमम इफेक्टिव कंसंट्रेशन और सब थेराप्यूटिक लेवल। समझ में आ गया हो दोस्तों। इसके बाद देखते हैं मैकेनिज्म ऑफ Absorption, मतलब कैसे कैसे होता है बॉडी में Absorption. अपन डिटेल स्टडी नहीं करेंगे इसके बारे में, पहले बता रहा हूँ मैं आपको, बट आपको मैं पॉइंट वाइज बता रहा हूँ जिससे आप इनको आराम से समझ सकें। देयर थ्री बोर्ड कैटेगरीज, तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया गया, ट्रांस सेल्यूलर, इंट्रासेल्यूलर और सेकंड है पैरासेल्यूलर या इंटरसेल्यूलर, इसके बाद थर्ड है वेसिकुलर। फर्स्ट ट्रांस सेल्यूलर में क्या है, passive transport, active transport. Passive transport में है passive diffusion, pore transport, ion pair, facilitated medium. इसके बाद एक्टिव ट्रांसपोर्ट प्रोसेस में क्या है, प्राइमरी, सेकेंडरी, सिम्पोर्ट और एंटीपोर्ट। इसके बाद पैरासेल्यूलर में क्या दे रखा है, permeation through tight junction of epithelium cell और परसोप्शन। थर्ड में क्या है, वेसिकुलर कॉर्पसकुलर में पिनोसाइट और फेगोसाइट। पिनोसाइट का मतलब होती है सेल ड्रिंकिंग करती है और फेगोसाइट का मतलब सेल ईटिंग। ये एक फ्लो चार्ट है, इसमें देखना मतलब जो हमारी ड्रग है वो कैसे एब्जॉर्ब होती है। डिफ्यूजन होता है, मतलब डिफ्यूजन में, पैसिव डिफ्यूजन में क्या होता है कि हाई कंसंट्रेशन, मतलब ऊपर की ओर हाई कंसंट्रेशन होगी, हाई से लो की ओर हमारा ड्रग मूव करेगा और ब्लड कैपिलरीज में आ जाएगा। इसके बाद कैरियर मीडिएटेड ट्रांसपोर्ट, कैरियर का कैरियर होंगे सेल मेम्ब्रेन में जो हमारी ड्रग को लेकर आएंगे सर्कुलेशन में।
इसके बाद एंडोसाइटोसिस का मतलब देख लीजिए आप, मतलब जो हमारी ड्रग है वो ईट करी है, फेगोसाइट मतलब, और ड्रग सर्कुलेशन में आ रहा है। ये सिंपल मैकेनिज्म हो गया। इसके बाद कौन कौन से फैक्टर हैं जो हमारे absorption को अफेक्ट करते हैं, देखते हैं। रिलेटेड टू ड्रग और related to body, two types के हैं। तो रिलेटेड टू ड्रग देखते हैं, lipid water solubility, molecular size क्या है ड्रग का, पार्टिकल साइज क्या है, डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन कितना है, फिजिकल फॉर्म क्या है, केमिकल नेचर कैसा है, डोजेज फॉर्म कैसा है, फॉर्मुलेशन कैसा है, कंसंट्रेशन क्या है। तो ये सब कुछ वो ये डोजेज फॉर्म का है, रिलेटेड है, तो ये हमारी absorption को अफेक्ट करेगा। जैसे अपन देखते हैं कि किस, किसी ड्रग के पार्टिकल साइज ज़्यादा होते हैं तो वो धीरे एब्जॉर्ब होती है, और पार्टिकल साइज कम होते हैं तो जल्दी से एब्जॉर्ब हो जाती है। इसके बाद body related area of absorption surface, मतलब एरिया ज़्यादा होगा तो धीरे धीरे एब्जॉर्ब होगी, एरिया कम होगा तो जल्दी एब्जॉर्ब हो जाएगी। Vascularity, pH, presence of other substance, GI motility, मतलब जीआई मोटिलिटी क्या मतलब क्या होगा, जीआई मोटिलिटी कम होगी तो ड्रग धीरे से जाएगी स्टोमक में, और जीआई मोटिलिटी ज़्यादा होगी तो ड्रग फास्टली मूव करेगी। इसके बाद कोई डिजीज़ हो तो वो भी अफेक्ट करती है। इसके बाद देखते हैं अपन absorption of drug from non per os extra vascular route, मतलब इसमें क्या है कि ड्रग हमारी ओरल रूट के अलावा डिफरेंट रूट से दी जाती है, मतलब ओरल रूट से नहीं ली जाती है इसमें। तो कौन कौन से रूट हैं ऐसे हमारे जिनके द्वारा ड्रग ली जाती है। सिंपल तो सिंपली देखें तो ये ओरल रूट हो गया हमारा, इससे ड्रग लेते हैं, जीआईटी में जाती है, पेरिस्टाइज एलिमिनेशन होता है, लीवर में मेटाबोलाइज होती है और सिस्टमिक सर्कुलेशन में आ जाती है। अगर इसके अलावा बाईपास मतलब लीवर में नहीं जाती है, मेटाबोलाइज नहीं होती है, डायरेक्टली ब्लड में या फिर सिस्टमिक सर्कुलेशन में आती है, कौन कौन से रूट हैं उनको नॉन ओरल रूट बोलते हैं अपन। रूट ऑफ, इसमें क्या दे रखा है, route of bypass presystemic elimination. इसमें फर्स्ट है ओकुलर डिलीवरी। ओकुलर का मतलब क्या हो गया दोस्तों, हम इसको थ्योरी में नहीं पढ़ेंगे, अपन को आपको ऐसे ही समझा देंगे थोड़ा थोड़ा ओरली। तो ओकुलर डिलीवरी मतलब अपन आई ड्रॉप वगैरह लेते हैं, वो आई से ओकुलरली हो गया। नज़ल का मतलब अपने नाक के द्वारा ले लेते हैं। पल्मोनरी डिलीवरी मतलब इनहेल करते हैं हम किसी भी चीज़ को, वो जो डायरेक्टली पल्मोनरी फेफड़ों में जाती है, लंग्स में। इसके बाद बक्कल सबलिंगुअल, बक्कल का मतलब अपन चिक्स और अपने मसूड़े के बीच में रखते हैं ड्रग को, सबलिंगुअल का अपने टंग के नीचे रखते हैं। इसके बाद रेक्टल डिलीवरी आप जानते हैं, और वेजाइनल डिलीवरी।
ये मतलब वेजाइना के द्वारा ड्रग को दिया जाता है, इसमें रेक्टल रूट के द्वारा दिया जाता है। ट्रांसडर्मल डिलीवरी मतलब इसमें ट्रांसडर्मल पैचेज बनाए जाते हैं जो हमारी स्किन के नीचे रखे जाते हैं, जिससे फिर धीरे धीरे ड्रग एब्जॉर्ब हो जाती है। तो यह कंप्लीट हो गया हमारा absorption. तो दोस्तों कैसी लगी हमारी वीडियो? नेक्स्ट वीडियो में अपन देखेंगे अगला पार्ट डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ड्रग। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करो और कमेंट करके बताओ कैसी लगी वीडियो, इससे आगे की वीडियो बहुत अच्छी होगी। और अपने फार्मा फ्रेंड्स को भी शेयर कर दो, जिससे हमें भी मोटिवेशन होगा नई वीडियो लाने का। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नई वीडियो में।